श्च प्रणोति तस्मै। तं ह देवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। अनिर्वाच्य वेद्य द्वितयसचिवस्य प्रभवतो विवर्तायस्येते वियदनिलतेजो ववनयः। यतश्च भूद्विश्वं चरमचरमुच्चावचमिदं नमामस्तद्ब्रह्मा परिमितसुखज्ञानममृतम्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। ब्रह्मसूत्र के प्रतर्दन अधिकरण है, उसमें प्राण का उपदेश किया, प्राणो अस्मि प्रज्ञात्मा। वो प्राण यहाँ पर परमात्मा है, प्राण वायु नहीं है। तो ये अट्ठाईस नंबर ये सूत्र हो गया था, प्राणस्तथानुगमात्, प्राणस्तथानुगमात्। अब जो है उनतीस नंबर सूत्र देखिएगा, अट्ठाईस उनतीस तीस एक ही साथ <clears throat> भामतीकार ने टीका लिखी है। ये लो पहले उनतीस नंबर और तीस नंबर सूत्र को देख लें, उसके बाद फिर भामती करेंगे। उनतीस नंबर, न वक्तुरात्मोपदेशात् इति चेत। न वक्तुरात्मोपदेशात् इति चेत। अध्यात्म संबंध भूमा ह्यस्मिन्। अध्यात्म संबंध भूमा ह्यस्मिन्। पूरा पढ़ते हूँ। न वक्तुरात्मोपदेशात् इति चेत अध्यात्म संबंध भूमा ह्यस्मिन्। देखो, न वक्तुः आत्मोपदेशात् इति चेत, ये यहाँ पर शंका है। वक्ता तो इंद्र है ना, इंद्र ने प्रतर्दन को उपदेश किया, तो पूर्व पक्ष यह कहना है वक्तुः मतलब इंद्रस्य आत्मोपदेशात, स्वयं का ही उपदेश किया है ना, कि आत्मा विशिष्ट जो इंद्र का शरीर उसी का तो उपदेश किया ना, क्योंकि इंद्र ने तो ये कहा कि तुम मुझो मुझको ही जानो, इस प्रकार शरीर ही ज्ञ हुआ यहाँ पर। इसलिए प्राणोस्मि प्रज्ञात्मा, ये जो मैं प्राण हूँ कहा, इस सूत्र में इंद्र ही उपास्य है, समझ में ना, यहाँ पर इंद्र ही उपास्य है। हम्म। तो ये कथन ठीक नहीं है। वक्तुर आत्मोपदेशात, न को छोड़ दीजिए, वक्तुर आत्मोपदेशात ये पूर्व पक्ष है। इति चेत वक्ता है यहाँ पर इंद्र, इंद्र ने ही अपने को जानने के लिए कहा, ये प्राण का अर्थ स्वयं इंद्र हो गया, इंद्र ही उपास्य है। इति चेत ना, ये पूर्व पक्षी कहेगा ऐसी बात नहीं है, है ना। <clears throat> ये सूत्र को ठीक ठीक से समझ लीजिएगा। न शब्द से सिद्धांत निषेध करता है, तो ये कथन ठीक नहीं है, मतलब तुम्हारी समझ ठीक नहीं है, क्योंकि भावार्थ ये है अध्यात्म संबंध भूमा ही अस्मिन प्राण एव प्रज्ञात्मा। यहाँ पर इस वाक्य में ब्रह्म के, ब्रह्म को ही आनंद कहा गया, अमृत कहा गया, है, अज कहा गया। इस प्रकार परमात्मा के अनेक धर्म, स्वाभाविक धर्म कहे गए हैं, इसलिए ब्रह्म ही उपास्य है, इंद्र उपास्य नहीं है, ये बोलते हैं यहाँ पर, <clears throat> है ना। हाँ, ऐसा है अध्यात्म संबंध भूमा। हाँ, अध्यात्म संबंध क्या है? आत्मा में होने वाले धर्म, ठीक है, आनंद, अमृतत्व इत्यादि, ये प्रत्येक आत्मा के ज्ञापक लिंग, है ना, भूमा कहने से बहुत है, भूमा का तो बहुत, बाहुल्य, अस्मिन मतलब इस वाक्य में देखे जाते हैं, इसलिए ब्रह्म ही उपास्य है, इंद्र उपास्य नहीं है। हम्म, ऐसा है। अब देखिए भाष्य देखिएगा। तो यदुक्तम प्राणो ब्रह्म इति तत् आक्षिप्यते, न परब्रह्म प्राण शब्दम कस्मात् वक्तुरुपदेशाद वक्ता ही इंद्रो नाम कश्चित। पूर्व पक्षी का कहना है, जो आप कहते हो कि प्राण ब्रह्म है, उसके ऊपर आक्षेप किया जाता है, तत् आक्षिप्यते, इसके ऊपर आक्षेप किया जाता है। न परम ब्रह्म प्राण शब्दम, यहाँ पर प्राण शब्द का अर्थ पर ब्रह्म नहीं है। राजू सुन रहे कि नहीं? नहीं है क्या?
हाँ हूँ मेरा जी।
<laughs> ठीक है, भाष्य चल रहा है। हम्म,
दो सौ उनसठ पेज के।
हाँ, पेज नंबर मैं तो बताना भूल गया, कौन सा page number?
Two fifty nine.
Two fifty nine. भाष्य देखो, उनतीस और तीस भाष्य कर लें, फिर एक साथ भामती होगी, क्योंकि एक साथ भामती लिखा है, नहीं तो भामती करेंगे तो वो पकड़ में नहीं आएगा। अच्छा, यदुक्तम प्राणो ब्रह्म इति, जो आपने कहा कि प्राण का अर्थ ब्रह्म है, तत् आक्षेपते, तत्कथनम आक्षेपते, उस कथन का यहाँ पर आक्षेप किया जाता है, मतलब प्राण का अर्थ ब्रह्म नहीं है। अगले क्या देखो, न परम ब्रह्म प्राण शब्दम, प्राण शब्दो यस्य, है ना, जिसका वाचक शब्द प्राण हो, है ना, वो ब्रह्म नहीं, मतलब प्राण शब्द का अर्थ परब्रह्म नहीं है। क्यों? कस्मात, ये हेतु पूछा गया, सिद्धांत की ओर से पूछा गया, मतलब क्यों ऐसा कहते हो, कस्मात मतलब किस हेतु से? वो हेतु कहता है, सूत्र में जो कहा ना, वक्तुर आत्मोपदेशात, है ना, क्योंकि स्वयं वक्ता ने तो अपने को कहा कि मुझे जानो, ऐसा कहा। हम्म, ये कह रहा पर वक्तुर आत्मोपदेशात, इसका अर्थ देखो, ये तो आ, संग्रह हुआ ये, है ना, वक्तुर आत्मोपदेशात, इसको प्रतीक बोलते हैं, प्रतीक हुआ ये। और आगे इसका व्याख्यान है, भाष्य, वक्ता ही इंद्रो नाम, क्योंकि वक्ता तो यहाँ पर इंद्र है, इंद्र कौन है? इंद्र नाम, कश्चित विग्रहवान देवता विशेष, कोई विग्रह वाला। विग्रहवान इसलिए बोल रहे हैं कि कुछ लोग नहीं मानते ना, देवता का कोई शरीर नहीं होता है। <laughs> इसलिए बोलते हैं विग्रहवान देवता विशेष विग्रहधारी है, शरीरधारी है ये। हैं? स्वम आत्मानं प्रतर्दनाय आचक्षे। स्वम आत्मानम, ऐसा पाठ है ना? स्वम आत्मानम, आपकी आत्मनम है, क्या पाठ है?
हाँ महाराज बिल्कुल सही है।
नहीं, क्या पाठ है आपकी पुस्तक में? अरे बोल बोलिए।
इसमें है वक्ता
स्वमात्मानं।
हम्म स्वम
स्वम आत्मान प्रतर्दनाय आचक्षसे।
हम्म हाँ ठीक है, क्योंकि मेरी पुस्तक में स्वम आत्मनम है ना, तो ठीक नहीं, आत्मानम है, क्योंकि आत्मन शब्द का द्वितीय एक वचन बनता है आत्मानम बनता है, इसलिए स्वम आत्मानम, म में दीर्घ है, आत्मानम है ना। प्रतर्दनाय आचक्षे, अपने को ही जानने के लिए कहा, प्रतर्दन को आचचक्षे मतलब कहा, इंद्र ने कहा है ना, लिट लगा रहे आचचक्षे, आंग उपसर्ग चक्षिंग धातु चक्षिम व्यक्तायम वाची मतलब कहा। कैसा कहा अब देखो, मामेव बीजानी ही, मुझे ही तुम जानो, बीजानी ही, देखो <laughs> बीजान लोट लगा रखा है, शरीर पिक्चर होता है ना। <laughs> हाँ, व्याकरण का थोड़ा थोड़ा ध्यान रखो कि मुझे ही तुम जानो, इति उपक्रम्य, ऐसा प्रारंभ करके फिर आगे कहा, प्राणो अस्मि प्रज्ञात्मा, मैं तो प्राण हूँ, मैं तो प्रज्ञात्मा हूँ, ये इंद्र ने उपदेश किया। हम्म, ये कह रहे हैं यहाँ पर इति अहंकारवादेन, अहंकारवादेन, अहंकारवादन मतलब क्या? अहंकारवाद स्वात्मवाचक शब्द से, ऐसा है, स्वात्मवाचक शब्द के द्वारा अहंकारवादेन आचचक्षे, उधर अन्वय है, ठीक है। सम आत्मानम, ये कहाँ चला गया? प्राणो अस्मि प्रज्ञात्मा, मैं प्राण हूँ प्रज्ञात्मा हूँ, ऐसा अहंकार वाचक शब्द मतलब स्वात्मवाचक शब्द, क्योंकि अस्मि शब्द का प्रयोग किया ना, ये अस्मि शब्द का जो प्रयोग किया है वो प्रज्ञात्मा बोल दिया, इसलिए स्वात्मवाचक शब्द के द्वारा अहंकारवाद का अर्थ हो गया। द्वारा फिर क्या किया, कहा आचचक्षे, पूर्व के साथ अन्वय है पद का, ठीक है। हम्म।
अच्छा स एष वक्तुर आत्मत्वेन उपदिश्यमान। इसलिए अपने वक्ता को ही जाना, जानो बोल दिया। उपदिश्यमान कौन है? प्राण। ठीक है? इसलिए उपदिश्यमान जो प्राण है, वो तो स्वयं इंद्र हो गया ना। इसलिए कथम ब्रह्म स्यात्, इसलिए प्राण का अर्थ परब्रह्म कैसे होगा? है ना? ये बोलता है, पूर्व पक्ष चल रहा है। ये सूत्र में जो है ना, वक्तुर आत्म उपदेशात इति चेत, है ना, इसका व्याख्यान चल रहा है इस मंत्र का, <clears throat> सूत्र वाक्य का। आगे देख लो। नहीं ब्रह्मणो वक्तृत्व संभवती, वक्ता को जानो, ऐसा कहा था ना, और वक्ता तो परब्रह्म होगा नहीं। <laughs> वक्ता तो परब्रह्म नहीं होगा ना, इसलिए नहीं ब्रह्मणो वक्तृत्व संभवती। ये बोलने की जो क्रिया है है ना, वक्तृत्व, वचन क्रिया कर्तृत्व, वक्तृत्व का अर्थ है वचन क्रिया कर्तृत्व। तो वचन क्रिया कर्तृत्व जो है वो परब्रह्म में तो होगा नहीं। हम्म ये बोलते हैं। नहीं ब्रह्मणो वक्तृत्व संभवती, क्योंकि श्रुति भी कहती है ना, अवाग अमनाह इत्यादि श्रुतिभ्य, क्योंकि परब्रह्म को तो क्या बोलती है श्रुति, वो तो अवाक है, वो उसके बाद बाघेंद्रिय ही नहीं है, तो बाघेंद्रिय नहीं है तो बोलेगा कैसे? हम्म और अमना वो तो मन ही नहीं है। <laughs> अवाक है और अमना है, ये श्रुति बोलती है है ना। अच्छा, और आगे अब कहते हैं ये जो वाक्य था ना, प्राणों से प्रज्ञात्मा, ये सब जो है, इसलिए ये, हाँ, ये इंद्र है, इस शब्द से इंद्र को कहा गया, इसलिए इंद्र ही उपास्य है, है ना। इसलिए इंद्र की उपासना में ही इस वाक्य का तात्पर्य है, प्राण वाक्य का। इसके विषय में और एक लिंग बताते हैं, लिंगांतर, ठीक है। लिंग मतलब क्या है? ज्ञापक शब्द। हाँ, एक ज्ञापक शब्द बोल रहे हैं तथा शब्द से। तथा विग्रह संबंधिभिर एव ब्रह्मणि असंभव असंभव असंभवद्भिर धर्मेर आत्मानं तुष्टाव। ऐसा किया देखो, बोलते हैं कि <clears throat> विग्रह संबंध भी ही है, मतलब क्या, विग्रह शरीर, शरीर संबंधी जो धर्म है जो ब्रह्म में संभव नहीं है, ठीक है ना, इस धर्म से ब्रह्म के द्वारा भी अपने को ही कहा गया, अपने को ही स्तुति की, है ना। इंद्र ने स्वयं की ही स्तुति की इन धर्मों से, शरीर संबंधी धर्मों से जो सम, जो धर्म ब्रह्म में संभव संभव नहीं है, ऐसे धर्मों के द्वारा भी हाँ, स्वयं की ही स्तुति की, तुष्टाव स्तुति की, है ना? किसने की स्तुति? इंद्र ने स्तुति की, है ना? ये बात कह रहे हैं, देख लो। <clears throat> आगे आगे से। कौन शब्द है? जो लिखते हैं। <clears throat> बोले त्रिशीर्षाणम त्वाष्ट्रम अहननम उन्मुखान यतीन शालावृकेभ्य प्रायच्छम <laughs> इत्येवं आदि ये श्रुति वाक्य इंद्र बोलता है वो प्रतर्दन से स्वयं की स्तुति करता है वो इंद्र। कोई के स्वयं की स्तुति करते हैं ना, इंद्र भी ऐसे ही स्तुति कर रहा है देखो। <laughs> क्या स्तुति कर रहा है? हाँ कहीं के लोग जाते हैं ना महापुरुष के बाद भी। महापुरुष की स्तुति नहीं करते हैं, परमात्मा की स्तुति नहीं करते, स्वयं की स्तुति कर लेते हैं। <laughs> और लोगों को भी रखते हैं कि मेरी स्तुति करो भी लोगों के सामने। इसमें इंद्र स्तुति करता है, लेकिन भावार्थ तो दूसरा है। भावार्थ तो यहाँ पर परमात्मा की स्तुति है, स्वयं की स्तुति नहीं किया इंद्र। ज्ञानी कभी भी स्वयं की स्तुति नहीं करता है। हाँ लेकिन पूर्व पक्षी कह रहा है कि इंद्र स्वयं की स्तुति करता है। त्रिशीर्षाणम त्वाष्ट्रम अहननम उन्मुखान यतीन, ये बोलते हैं तो। हैं, वो त्वष्टा था ना, त्वष्टा। तो उनका जो पुत्र था ना, वो तीन सिर वाला, उसके तीन सिर विलक्षण। हाँ उसको मैंने हनन किया, ये बोलते त्रिशीर्षाणम त्वाष्ट्रम अहननम। ठीक है, ये बोलते हैं यहाँ पर।
महाराज जी अहनम है मेरी पुस्तक में।
अहनम, अहननम नहीं, अहनम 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 ही है है ना? अहनम, ये है लंग लगा कर बनेगा ना, अहनम। मैं, मैं मैंने हनन किया, मैंने हनम हनन किया, ठीक है ना? हन हिंसा गत्य हो, वो त्वष्टा था, त्वष्टा त्वष्टा का जो पुत्र है ना, उसका नाम कुछ था विश्वरूप। वो ब्राह्मण था, वो विश्वरूप है। वो त्वष्टा का जो पुत्र है विश्वरूप नाम जो है, ठीक है ना, वो ब्राह्मण था और उसके तीन सिर थे। त्रीणि शीर्षाणि यस्य इति त्रिशीर्षा, है ना, उनके क्या सिर है पता नहीं। <clears throat> और तीन सिर अथवा तीन वेद हो, ऐसा मान लो, ऋग यजु साम हो, ऐसा होगा। <laughs> और क्या होगा? और तो कोई विलक्षण तीन, वास्तविक तीन शरीर हो नहीं थे, तीन सिर हो।
तो तीन सिर, त्रीणी शीर्षाणी यस्य इति त्रिशीर्षा। वो त्वष्टा का पुत्र था वो, विश्वरूप उसका नाम था, वो ब्राह्मण था, उसको मैंने हनन किया, ये बोलते हैं यहाँ पर। ठीक है ना? कौन? कौन हनन किया? इंद्र। मैंने हनन किया और मुझे हत्यारोपी कोई दोष नहीं लगा, ये कहना चाहता है। मतलब क्या हुआ? वो इंद्र शुद्ध है और जो शुद्ध है वही तो उपास्य होगा, ये कहना चाहता है है ना? तो त्रिशीर्षाणम त्वाष्ट्रम अहनम, और वो हनन करके मैंने क्या किया? वो बोलते अरे वो उसके मांस को टुकड़ा टुकड़ा करके दे दिया, ये बोलते <laughs> अहननम उन्मुखान यतीन, देखो क्या बोल रहे हैं, उन्मुखान यतीन हम्म वो जो उन्मुख यति है ना, उन्मुख ज्योति मतलब क्या होता है? जति है महात्मा, संन्यासी। लेकिन जो वेदांत से जो उन्मुख हो गए, ये हम कहना चाहते हैं, वेदांत से जो उन्मुख हो गए ना, विमुख हो गए, वेदांत से विमुख हो गया वो यति, यति हो और वेदांत में प्रवृत्ति नहीं है, <laughs> उसको मैंने मार दिया, ये बोलते हैं। देखो क्या लिखते हैं, उन्मुखान अहननम अहनम अहनम अरुण मुखान, ऐसा लिखा है। अरुण मुखान यतिन, इसको जरा समझ के रख लो भाई। अरुण मुखान क्या होता है ये जरा समझ लो। तो पहले तो हम्म तो एक होता है रुत, रुत शब्द होता है, रुत रोति यथार्थम शब्दयति इति रुत। पहले रुत शब्द बनाओ, रुत, रुत मतलब वेदांत वाक्य को बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि वेदांत ही यथार्थ सत्य को बोलता है, समझ में है ना। इसलिए वेदांत को बोलते हैं रुत, रुत बोलते हैं, ठीक है। फिर एक बार बोल देता हूँ, देखो रोति, रू धातु होता है, रू शब्द अर्थ में, रोति यथार्थम सत्यम शब्दयति इति रुत, ये रुत शब्द हो गया, मतलब वेदांत वाक्य हो गया ना भाई, वेदांत वाक्य। ये वेदांत को बोलते हैं तत्वावेदक प्रमाण, वेदांत ही तत्वावेदक प्रमाण होता है, और बाकी जितने भी है प्रत्यक्ष है, अनुमान है, ये सब अतत्वावेदक प्रमाण है। <laughs> और वेद में भी, वेद में भी कर्मकांड वगैरह जो होता है ना, है तो प्रमाण है, लेकिन तत्वावेदक प्रमाण नहीं। वो स्वर्ग है, ब्रह्मलोक है, जाग आदि है, उसको बोध कराता है, ठीक है ना। हम्म। इसलिए वेदांत वाक्य को बोलते हैं रुत, ठीक है। और तन्मुखे ये शाम ते, हाँ रून मुखा ऐसे बनाओ। रून मुखा तकार को रुत, आगे मुख। <laughs> फिर क्या होगा तकार को? ये नासिक से से नकार हो जाएगा तो क्या बनेगा? रून मुख। मतलब क्या हुआ? वेदांत में ही उन्मुख होने वाले, उसको कहा जाएगा रून मुख पहले रून मुख। सुन रहे ना भाई? ऑनलाइन वाले ठीक से सुनो, है ना? रून मुख शब्द बनाओ पहले रून मुख। मतलब क्या? वेदांत में प्रवृत्त होने वाले, जैसे आप लोग हो गए। <laughs> आप लोग हो गए रून मुख, ठीक है? मतलब वेदांत अंतर्मुखी। और वेदांत से जो बहिर्मुख हो गए, ठीक है ना? वेदांत से जो बहिर्मुख हो गए, उसको क्या बोलेंगे? अरुण मुख। अरुण अरुण है ना? अरुण मुख अरुण मुख हो गए वेदांत में चलने वाले। और उसे जो, उसमें जो नहीं चलते हैं, और उसको बोलते कि अरुण मुख, है ना? न अरुण मुखा इति अरुण मुखा मतलब बहिर्मुखान, वेदांत बहिर्मुखान, ये अर्थ निकलेगा। बड़ा सुंदर कह रहे हैं भाष्यकार भी, ठीक है ना? हम्म, अरुण मुखान, ये तो श्रुति वाक्य है। अरुण मुखान यति, अरे यति है, संन्यासी है, और वेदांत से बहिर्मुख हो गए, जैसे आजकल चल रहा है, बहुत ज़्यादा चल रहा है। <laughs> बहुत ज़्यादा चल, आजकल महात्मा सब बहिर्मुखी है, सब नहीं, अधिकांश है बहिर्मुखी। इसलिए शास्त्र कहता है, हैं, शिखा सूत्र परित्यागी वेदांत श्रवणम बिना वर्तमानश्चेत संन्यासी पतत्येव न संशय। वो संशय नहीं है, ठीक है ना। शिखा सूत्र से सब परित्याग कर दिया और वेदांत से बहिर्मुख हो गया। वेदांत को केवल शब्द से बोलना नहीं है, वेदांत को अपने जीवन में उतारना है, सच में ना। ऐसा जो नहीं करता है, है ना, उसका क्या होगा? वेदांत से बहिर्मुख हो गए तो पतत्येव, वो पतन हो जाएगा, इसमें कोई संशय नहीं, ना संशय, कोई संशय नहीं। ये देखो, ऐसे लोगों की यहाँ पर निंदा की जा रही है। ऐसे यति को, वेदांत से बहिर्मुख यति को मैंने क्या कर दिया है, तो वह उसको अरण्य में, अरण्य में काट करके कुत्तों को खिला दिया, जंगली कुत्तों को मैंने खिला दिया। <laughs> ये बोलता है भाई, अरुण मुखान यतीन साला वृकेभ्य, मतलब जंगली कुत्ते, प्रायच्छम दे दिया, इत्येवं आदि भी, ऐसा बोलता है।
महाराज जी शाला मतलब शरीर क्या?
है क्या है,
शाला मतलब?
कहाँ लिखा है
शाला शाला।
साला मतलब क्या हो? साला मतलब हाँ ऐसा है। साला वृकेभ्य दिया ना, यतिन साला मतलब साला मतलब क्या बाहर है? हाँ क्या आपके वहाँ क्या दिया साला मतलब? साला वृके में तो जंगली कुत्ते को बोलते हैं। हाँ ऐसा है। अरण्य है।
ये कुत्ता में जंगली कुत्ता है जंगली कुत्ता हाँ।
हाँ साला मतलब अरण्य होगा। साला मतलब अरण्य है। अरे ज, अरे जहाँ पर वृक्ष रहते हैं ना उसको बोलते हैं साल मतलब अरण्य हो गया और क्या हो गया?
समझा।
वृक्ष मतलब कुत्ते है ना मतलब जंगली कुत्ते। जंगली कुत्तों को क्या कर दिया? प्रायच्छम मतलब मैंने दे दिया है ना। इत्येवं आदि भी इसका मतलब क्या हुआ है? इस प्रकार हनन आदि कार्य किया और तब भी वो शुद्ध है। तो इंद्र शुद्ध होने से क्या हुआ? इंद्र ही यहाँ पर उपास्य है, उसी को ही यहाँ पर प्राण शब्द से कहा गया। ये पूर्व पक्ष बोलता है। पूर्ण में कि नहीं? अच्छा आगे चलो। इसलिए इंद्र के लिए ही प्राण शब्द की उपपत्ति है। इसी को आगे कह रहे देखो प्राणत्वम च इंद्रस्य बलवत्वाद उपपद्यते। और इंद्र बलवान भी है तो जो बलवान है वही तो प्राण है, उसी को तो प्राण शब्द से कहा जाएगा, ठीक है ना, ऐसा बोलते हैं। श्रुति भी कहती है, पूर्व पक्षी कह रहा है ना, श्रुति भी बोल रही है, प्राणो वै बलम इति ही विज्ञायते, है ना, वैसे जाना भी जाता है। जो प्राण है उसी को तो बल शब्द से बोलते हैं, प्राण ही बलम, प्राण ही तो बल है, हम्म ऐसा है। तो बलस्य च इंद्रो देवता प्रसिद्धा, ये भी कहते हैं भाई। देखो क्या कहते हैं, अरे बल के देवता कौन है? इंद्र तो है, शास्त्र में कहा गया, ये प्रसिद्ध है। तो वहाँ पर क्या कहना चाहता है, हाँ यहाँ पर लिखा है ना, प्राणो वै बलम ही बलम ही वदंती। वदंती कौन? लोकः, लौकिकः। हाँ लौकिक जो है वो प्राण को ही बल शब्द से बोलते हैं। <laughs> हाँ, इसको इस प्रकार करिए, मतलब बलवाचक प्राण शब्द से बल के देवता को ही लक्षणा से कहते हैं, समझ में है ना। प्राणो वै बलम ये कहना चाहता है, ठीक है, मतलब बलवाचक प्राण शब्द से, ठीक है ना, बल के देवता को यहाँ पर लक्षणा से कहते हैं, ये हो गया। अच्छा, याच काचित बलकृतिभिर इंद्र कर्मा एव तदिति ही वदन्ति।
ऐसा भी कह रहे हैं, देखो, कोई बलवान कार्य किया, बहुत बड़ा बलवान कार्य किया, पत्थर आदि को उठाया, मतलब मजबूत है ना, तो मजबूत कार्य क्रिया, उस कार्य को भी क्या बोलते हैं, अरे ये, ये इंद्र का कर्म है, इंद्र कर्म इति तदि वदंती, ऐसा लौकिक लोग बोलते हैं। वदंती लौकिकाः, अध्याय कर लो, लौकिकाः है ना, तो है लोकाः, लौकिक लोग जो है ऐसा भी बोलते हैं व्यवहार में। बलवान कार्य को इंद्र का कार्य बोलते हैं। अच्छा, और हम्म, आगे लिखते हैं, देखो, प्रज्ञात्मत्वमपि अप्रतिहत अज्ञानत्वा, अप्रतिहत ज्ञानत्वा देवतात्मनः संभवति। अब प्रज्ञात्मत्व धर्म भी है ना, ये भी देवता में घटेगा। क्यों घटेगा? अप्रतिहत ज्ञानत्वा, अरे देवताओं का ज्ञान प्रतिहत नहीं होता है, ठीक है ना, प्रतिबद्ध नहीं होता है, इसलिए अप्रतिहत का अर्थ अप्रतिबद्ध, अप्रति अप्रतिहतम ज्ञानम येषाम ते अप्रतिहत ज्ञान, मतलब क्या, अप्रतिबद्ध ज्ञान वाले देवता विशेष होते हैं, ठीक है ना। हम्म, आगे लिखते हैं इसी को, देखो, अप्रतिहत ज्ञान देवता ही, हाँ, देवता इति ही वदन्ति, ऐसा भी शास्त्र में कहा गया। फिर देवता लोग तो अप्रतिहत ज्ञान वाले होते हैं। अच्छा, और ऐसा भी व्याख्यान करना चाहिए, इंद्र हिततम है, इंद्र स्वयं हिततम है, कल्याणकारी है। क्यों? हित का प्रदान करता हो, हित का जो प्रदान करे वो हिततम होगा ना, ऐसा कह रहे हैं। <clears throat> अच्छा, और, और इंद्र निष्पाप भी है। अरे पापी तो वही होगा ना जिसका कर्म में अधिकार नहीं है, इसलिए कर्म में अधिकार न होने से इंद्र अपापी है, ये भी कहना चाहिए। ये बोलते थे निश्चिते चेवं देवतात्म उपदेशे हिततमत्वादि वचनानि यथा संभवं तद्विषयाणि एव योजयित्या योजयितव्यानि। ये भी निश्चित होने पर है ना, क्योंकि देवतात्मा उपदेशे, देवतात्मा का उपदेश यहाँ पर हो रहा है, ऐसा निश्चित होने पर से होने पर ही हिततमत्वादि जो वचन वो हिततम है, जो सबसे हिततम है वही उपदेश करो, ऐसा कहा था। ऐसे वाक्य भी यथासंभव, यथासंभव तद्विषयाण मतलब क्या है, इंद्र विषय में ही हाँ, योजना करनी चाहिए, है ना। सब इंद्र ही यहाँ पर है, इंद्र ही यहाँ पर उपास्य हुआ, वो हिततम है, निष्पाप है, हाँ, प्रज्ञात्मा है, ये कहना चाहता है। तस्मात् वक्तुर इंद्रस्य आत्मोपदेशात न प्राणो ब्रह्म इति आक्षिप्य प्रतिसमाधीयते। इसलिए वक्ता स्वयं इंद्र है है ना, वही स्वयं को ही उपदेश किया, है ना मतलब स्वयं का उपदेश किया प्रतर्दन को, इसलिए न प्राणो ब्रह्मा, प्राण का अर्थ यहाँ पर ब्रह्म नहीं है, ठीक है ना। इति आक्षिप्य, ऐसा आक्षेप किया पूर्व पक्षी ने, और फिर उसका समाधान किया जाता है, प्रति समाधीयते, इस शंका का समाधान किया जाता है, ऐसा कह रहे हैं। हम्म। अच्छा, कैसे समाधान किया जा रहा है, जरा ऊपर से समझ लो, फिर प्रारंभ करेंगे। तो कहते हैं ये तुम जो कहते हो है कि इंद्र कहा, भाई इंद्र ही यहाँ पर प्राण शब्द का अर्थ है, इंद्र में ही प्राणवाचक ये प्राण वाक्य का तात्पर्य है। ये तुम जो कहते हो भाई इंद्र पद से हम किसको लेंगे, इंद्र पद से हम किसको लेंगे, हाँ, कि शरीर से उपलक्षित चिन्ह मात्र को लेंगे कि केवल शरीर को लेंगे? <laughs> इंद्र से क्या कह रहे हो, प्राण शब्द का अर्थ इंद्र बोल रहे हो, है ना, तो उसमें तो शरीर भी है और चेतन भी है, इसलिए शरीर से उपलक्षित चिन्ह मात्र को इंद्र शब्द से कहा जाएगा कि केवल जो विग्रह है शरीर पांचभौतिक उसी को इंद्र शब्द से कहा जाएगा। <laughs> पहला कहेंगे चिन्ह मात्र, वो तो ब्रह्म है, है कि नहीं, प्रज्ञानम ब्रह्म विज्ञानम आनंद ब्रह्म, है ना। यदि चिन्ह मात्र कहेंगे वही तो ब्रह्म है। <laughs> और शरीर कहेंगे तब तो घटेगा नहीं वो, तो शरीर का उपास्य होगा। <laughs> शरीर कोई उपास्य नहीं होता है। जैसे गुरु की उपासना करते हैं, गुरु की पूजा करते हैं, शरीर मानकर थोड़ी करते हैं वो, है ना। <clears throat> ऐसा किसी को नमस्कार भी करते हो और शरीर को थोड़ी नमस्कार किया जाता है। <laughs> शरीर में जो परमात्मा चिंत स्वरूप है, सच्चित आनंद स्वरूप है, उसको मैं नमस्कार कर रहा हूँ, इस भावना से नमस्कार किया जाता है, ऐसा कह रहे हैं। इसलिए सर्वत्र परमात्मा ही उपास्य होता है। हम्म, ये बड़ा सुंदर है, शरीर नहीं होता है और विशिष्ट भी नहीं होता है। <laughs> तो शरीर विनाशी है तो विशिष्ट क्या थोड़ा नित्य थोड़ी होगा वो। इसलिए सामान्य जो चित्त स्वरूप है, सच्चित आनंद स्वरूप है, वो परमात्मा वही उपास्य होता है। <clears throat> ऐसा होता है। अच्छा, हम्म, देखो अध्यात्म संबंध भूमा ही अस्मिन, इसलिए कहा। इति चेत न अध्यात्म संबंध भूमा ही अस्मिन। ये है समाधान वाक्य सूत्र का। इसके ऊपर जरा समझ लो। अध्यात्म संबंध भूमा ही अस्मिन। आगे लिखते हैं। अध्यात्म संबंध प्रत्येकात्म संबंध। देखो, अध्यात्म संबंध का अर्थ। इसको जरा समझना है। प्रत्यात्म संबंध, प्रत्येकात्म संबंध। ये किसका अर्थ किया? अध्यात्म संबंध का अर्थ किया। मतलब क्या है? देखो, शरीर को भी आत्मा बोल देते हैं, है ना? ये आत्मा शब्द शरीर में भी हो जाता है, क्योंकि शरीर में आत्मा की उपलब्धि है, अभिव्यक्ति होती है शरीर में, इसलिए शरीर को भी आत्मा शब्द से बोलते हैं, अंतःकरण को भी कभी कभी आत्मा शब्द से बोलते हैं। इसलिए महात्मा कहा ना, <laughs> ये महात्मा मतलब क्या? वो आत्मा बड़ा है। बड़ा क्या होता है आत्मा? वो अंतःकरण में आत्मा की उपलब्धि होने से अंतःकरण को भी आत्मा शब्द से बोलते हैं। ठीक इसी प्रकार शरीर को बोलते हैं, स्थूल शरीर को भी, क्योंकि स्थूल शरीर में भी आत्मा की उपलब्धि हो रही। इसलिए आत्मनि देहे अधिगतः इति अध्यात्मम, ऐसा होता है। प्रत्येकात्मा, ये अध्यात्म का अर्थ हो गया प्रत्येकात्मा, चेतन साक्षी हो गया ना। और वही प्रत्येगात्मा सह समध्यते यही शरीरस्थत्वादि है धर्म ही है ना। हाँ, और इंद्रतन असंभावित ही धर्म ही, ऐसा टीका करने का रत्न प्रभा में कहा, उसको कहेंगे अध्यात्म संबंध, है ना। तेषाम भूमा, अध्यात्म संबंध भूमा, मतलब भूमा मतलब बहुत, बहुत शब्द कहे गए हैं, ऐसा बहुत शब्द कहे गए हैं है बोलते इस वाक्य में, अस्मिन इस वाक्य में कैसे, जरा समझ लो। <clears throat> ये कह रहे देखो, अध्यात्म संबंध मतलब प्रत्येकात्म संबंध, तस्य भूमा, हम्म, भूमा मतलब भूमा मतलब बहुत, भूमा का अर्थ बाहुल्यम है ना। अस्मिन अध्याये, इस उपक्रम में मतलब इस संदर्भ में बहुत सारे देखे जाते हैं। कैसे, जरा सुनो पहले। <clears throat> हम्म, यावधि अस्मिन शरीरे प्राणो वसति तावद आयु। ये देखो, इस शरीर में जब तक प्राण है तब तक ये आयु रहती है, ऐसा बोलते। तो प्राण कौन है यहाँ पर? वही यहाँ पर पंच पंच महाभूत <laughs> क्या बोलते हैं? वो प्राण अपान आदि नहीं यहाँ पर, उसी को प्राण शब्द से नहीं कहा, चेतन। इस शरीर में जब तक चेतन है ना, तब तक ये आयु प्राण चलता रहता और क्या है? <laughs> है ना? ऐसा वो किसके रहने से? हाँ वो चेतन। वो चेतन रहने से ही शरीर में आयु चलती है, और क्या है? ऐसा है है ना? ऐसा बोलते हैं यहाँ पर। इसलिए वो परमात्मा हो <laughs> वही चेतन है। हाँ अंतकरण में दिखता है, इसलिए वो विशिष्ट दिखता है, चिदाभास दिखता है। लेकिन चिदाभास का भी मूल क्या है? चिदाभास का ये मूल तो चेतन ही है। वो सामान्य चेतन के कारण अंतकरण में चेतन है, चिदाभास है। इसलिए जब तक चिदाभास है, तब तक इस शरीर में क्या है? आयु है। हो गए कि नहीं? इसलिए क्या कठोपनिषद में कहा ना, न प्राणेन अपानेन है मर्तो जीवती कश्चन। प्राण अपान आदि जिससे चल रहे हैं, वही वास्तविक है। इसलिए उसको कह दिया प्राण, इसलिए प्राण से प्राण का। <laughs> जैसे सत्य का सत्य कहा ना, जिस कारण से व्यवहारिक में सत्ता आती है, वो वास्तविक सत्य है। <laughs> व्यवहारिक सत्य जिसके कारण है, वो है वास्तविक सत्य। इसी प्रकार से जिसके कारण प्राण चलता है, वही वास्तविक प्राण है। है ना? उसे परब्रह्म को ही प्राण शब्द से कहा जाता है। ये बोलते देखो, यावधि अस्मिन शरीरे प्राण वसति तावद आयु। <laughs> ठीक है? <clears throat> इति प्राणस्यैव प्रज्ञात्मनः प्रत्यग्भूतस्य, वो तो प्रत्यगात्मा है वो। <laughs> आयुष प्रदान उपसंहारयो स्वातंत्रम दर्शयति। ठीक है ना? न देवता विशेषस्य पराचीनस्य, है ना? <clears throat> ये बोलते हैं यहाँ पर। <clears throat> कि जब तक वो चेतन है तब तक आयु है, ये तो कह दिया। और ये जो श्रुति है, देखो क्या लिखते हैं, प्राण से प्रज्ञात्मा प्रत्येकभूतस्य आयुष प्रदान उपसंहारयो स्वातंत्रम दर्शयति। ये जो श्रुति है, प्रज्ञात्मा जो है प्रत्यकभूत है, ठीक है ना? हम्म तो प्राण को, प्राण की ही आयु देता, आयु देता है, देखो, है ना? और हरने में क्या है, स्वतंत्रता दिखलाई, स्वातंत्रम उपलब्ध, स्वातंत्रम दर्शयति। ये देखो, आयु का प्रदान करना और उपसंहार मतलब क्या, आयु को ले जाना, इसलिए स्वतंत्रता, आयु को देना, आयु उसका उपसंहार करना, इसको करने में स्वतंत्रता किसकी बताई, बोलते है प्राणस्यैव प्रज्ञात्मनः, प्राण जो प्रज्ञात्मा है, प्रत्यगात्मा है, उसमें स्वातंत्र है, आयु को देना, आयु को लेना, ठीक है ना। न देवता विशेष, कोई देवता विशेष है, चाहे इंद्र हो चाहे ब्रह्मा हो, उसमें स्वतंत्रता नहीं है। <laughs> आयु देना और लेना में स्वतंत्रता जिसकी है ना, वही वास्तविक प्राण है, उसी को परमात्मा, उसी को परमात्मा कहा जाता है। ठीक है। तथा अस्तित्वे, और अस्तित्व के लिए भी बोलते हैं। देखो यहाँ पर क्या वो प्राण रहे तो इंद्रियां रहती है। <laughs> प्राण रहे तो इंद्रियां रहती है, ऐसा प्रतिपादन करने वाली श्रुति भी है ना, तो श्रुति को भी इसी प्रकार कह रहे हैं। देखो अस्तित्व तथा अस्तित्व च प्राणानाम, ठीक है ना, मतलब प्राण हो तो इंद्रियों में क्या है, शरीर रहता है, रहती है। ये श्रुति भी इंद्रियों का आश्रय, ठीक है ना, वो प्रत्येगात्मा प्राण को दिखला रही है श्रुति। ये बोलते हैं देखो प्राणानाम निश्रेयसम इति अध्यात्मम एव इंद्रिया आश्रयम प्राणम दर्शयति, ये बोलते हैं यहाँ पर, ठीक है ना। हाँ, इसलिए प्राण हो तो है ना शरीर में स्थिति है, अवश्य ही इंद्रियों की शरीर में स्थिति रहती है। ये ये श्रुतियां हैं, इसलिए इंद्रियों का आश्रय कौन है, प्रत्यात्मा परमात्मा को कहा गया है ना, वही प्राण है, उसी को प्राण शब्द से कह दिया। और आगे बोलते हैं उसी प्रकार से तथा प्राण एव प्रज्ञात्मा इदम शरीरम परिगृह्य उत्थापयति। उसी प्रकार से हाँ, प्राण एव प्रज्ञात्मा, प्राण ही प्रज्ञात्मा है, इस शरीर को ग्रहण करके उठा लेता है। ऐसा मतलब क्या, प्राण जो इस शरीर से दूसरे शरीर में चला जाता है, मतलब उस प्राण में जो सामर्थ्य है <laughs> वो परमात्मा की है, ठीक है ना। <clears throat> तो ये प्राण में उत्थापन की जो शक्ति है ना, वो परमात्मा की होती है, उसी को प्राण शब्द से बोल दिया, ठीक है। हम्म, अच्छा, न वाचम विजिज्ञासित वक्तार विद्यात इति च उपक्रम्य, और ये भी कहते हैं। हम्म, और क्या है, हम्म, ये जरा यहाँ पर कहा तथा प्राण से तो देखो इंद्रिय स्थापकत्व, इंद्रिय स्थापकत्व धर्म परमात्मा है, और देह को उत्थापकत्व धर्म वो भी प्राण में है, ठीक है, मतलब प्राण जो परमात्मा है, ये जरा समझ लो, ठीक है। हम्म, और सर्व अधिष्ठानत्व, सर्व अधिष्ठानत्व वो भी परमात्मा में रहेगा, ठीक है, इंद्र में नहीं रहेगा। ये बोलते हैं न वाचम विजिज्ञासित, वक्तारम विद्यात। ठीक है, वाणी को तुम न जानो, वक्ता को जानो। इसलिए वास्तविक वक्तृत्व तो परमात्मा मतलब बोलने की जो शक्ति है ना, वो परमात्मा की होती है। इसलिए वक्तृत्व भी परमात्मा में है। और आगे आगे के सर्व अधिष्ठान तो वो भी परमात्मा में है। ये कह रहे देखो, है ना, इति च उपक्रम्य न वाचम विजिज्ञासित वक्तारम विद्यात। तो यहाँ पर क्या कहा कि वक्तृत्व रूपी जो शक्ति है वो परमात्मा की है। एक बात हो गई। तो वास्तविक वक्तृत्व शक्ति वो इंद्र में नहीं है, वो परमात्मा में है। यहाँ तो हो गया। आगे आगे क्या बोलते हैं? सर्व अधिष्ठानत्व। अरे सबका आश्रय <laughs> केवल शरीर नहीं, संपूर्ण प्रपंच ब्रह्मांड का अधिष्ठान आश्रय परमात्मा ही है। ये सर्व अधिष्ठानत्व जो धर्म वो भी परमात्मा में है, इंद्र में नहीं है। ये बोलते हैं। तद यथा रथस्य अरेषु नेमि अर्पिताः, नाभो अरा अर्पिता एवमेताः भूतमात्राः प्रज्ञामात्रासु अर्पिता प्रज्ञामात्राः प्राणे अर्पिता। स एष प्राण एव प्रज्ञात्मा आनंदो अजरो अमृत इत्यादि विषय इंद्र व्यवहारान् हैं अभिभूतम प्रत्येकात्मानम एव उपसंहरति। ये बोलते हैं, देख लो। जैसे बोलते हैं कि तद यथा रथस्य अरेषु <laughs> तत्का तत्र। संपूर्ण प्रपंच की कल्पना एक परमात्मा में है, इसमें दृष्टांत है, लोक में दृष्टांत बता रहे हैं। तद यथा, है ना, तत्का तत्र मतलब क्या कि सारा प्रपंच की कल्पना आत्मा में है, कल्पित है, सारा प्रपंच आत्मा में है, ये परमात्मा सबका अधिष्ठान आश्रय है। इसमें दृष्टांत हो गया यथा शब्द से। रथस्य अरेषु, जैसे रथ के अरे होते हैं, ठीक है ना, रथ के अरे होते हैं, औरों में जैसे क्या लगी रहती, नेमी लगी रहती, नेमी अर्पिता, नेमी, अरे में नेमी लगी रहती है। और नाभो अरा अर्पिता, नाभि में अरे लगे रहती हैं। इसी प्रकार यहाँ पर भी बोल रहे हैं, देखो उसी प्रकार से एवमेव एत भूतमात्रा है ना, प्रज्ञा मात्रासु कल्पिता। भूत मात्रा मतलब क्या है, विषय। ये विषय ही प्रज्ञा मात्रासु मतलब इंद्रियों में जुड़े हुए हैं, ऐसा अर्थ यहाँ पर कह रहे हैं। देखो पहले समझ के रख लो, है ना। शब्दादि विषय हो गए प्रज्ञा, ठीक है ना? जो इंद्रिय से नहीं, पहले तो समझ लो हम्म, मात्रा मात्रा मतलब शब्दादि विषय को बोलते हैं, है ना? मात्रा पृथिव्यादिनी मियन्ते मियन्ते इति मात्रा मतलब शब्दादि हो गए, ठीक है? हाँ शब्दादि हो गए, और शब्दादि जो हो गए, है ना? शब्दादि हम्म, कहाँ पर कल्पित है? यहाँ पर भाष्य में, एक मंत्र में भूत मात्रा भूत मात्रा प्रज्ञा मात्रा सुकल्पित। हाँ ऐसा है। इसको इस प्रकार करिए। <clears throat> हम्म, इस प्रकार करिए। हम्म, पांच विषय, पांच पंच महाभूत हो गए, पंच महाभूत हो गए और रूपादि पांच विषय हो गए, तो कितना हो गए? दस हो गए ना? ये दस, इसको लीजिए यहाँ पर एक मिनट है। भूत मात्रा, भूत हो गए पंच महाभूत और मात्रा हो गए रूपादि विषय, तो दस हो जाएंगे। भूत मात्रा हो जाएंगे दस, ठीक है। मात्रा को यहाँ मात्रा शब्द से विषय को लेना है, विषय को, है ना। मियन्ते ज्ञायन्ते इति मात्रा, मतलब शब्दादि, हाँ, रूप रूप रसादि पंच विषय, है ना। तो पांच हो गए पंचमहाभूत और रूपादि पांच, ये दस हो गए भूत मात्रा। अब प्रज्ञा मात्रासु अर्पिता, प्रज्ञा मात्रा में अर्पित है। प्रज्ञा मात्रा क्या है? ज्ञान, ठीक है। इंद्र से होने वाले जो ज्ञान है, रूप ज्ञान, रस ज्ञान, ये शब्दादि विषय का ज्ञान हो गया, वृत्ति रूपी ज्ञान, है ना। इंद्र से होने वाले वृत्ति रूपी ज्ञान, उसको यहाँ पर ले रहे प्रज्ञा, ठीक है ना। और उसको कह दिया मात्रा, प्रज्ञा मात्रा। मात्रा मतलब क्या है? इंद्रिय। मियन्ते, है ना, ज्ञायन्ते ना, अनेन इति मात्रा, मतलब पांच ज्ञानेंद्रिय हो गए, ठीक है। तो इसी में तो अर्पित है विषय, और क्या है, ठीक है। वृत्ति रूपी ज्ञान है, और इंद्रिय, इंद्रिय को लेकर ज्ञान होता है, और ज्ञान से विषय का भान हो रहा है, है ना। इसलिए यहाँ पर लिखा है, मंत्र में दिया जो है, ऐसा दिया है। भूत मात्रा प्रज्ञा मात्रासु अर्पिता, है ना। ज्ञान, वृत्ति रूपी ज्ञान इंद्रिय में ये विषय अर्पित है। अब प्रज्ञा मात्रा प्राणे अर्पिता, अरे इंद्रिय है, वृत्ति रूपी ज्ञान है, किसमें अर्पित है? बोलते प्राण में। मतलब क्या? अरे प्राण मतलब परमात्मा। अरे परमात्मा ही इंद्रियों को सत्ता देता है, है ना, परमात्मा ही, है ना, जो साक्षी है, वही वृत्ति रूपी ज्ञान को सत्ता दे रहा है, प्रकाशित कर रहा है। इसलिए सत्ता देने वाले भी वही है, प्रकाशित करने वाला भी वही हो गया ना। और यहाँ पर तो सत्ता को लेकर बोलते हैं, अधिष्ठान को लेकर के, ठीक है। तो चलो, प्राणे अर्पिता, परमात्मा अधिष्ठान होने से उसी में ही सर्प अर्पित है। हाँ, स एष प्राण, वो जो प्राण है, जिस प्राण में सभी इंद्रियादि आश्रित है, कल्पित है, वो प्राण प्रज्ञात्मा है, है ना, प्रज्ञात्मा है। <clears throat> वही सबको प्रकाशित करता है, इसलिए प्रज्ञा, और सबकी आत्मा है, इसलिए प्रज्ञात्मा। हम्म, ऐसा है। वो आनंद है, वो आनंद स्वरूपी है और अविनाशी है, अजरो, है ना, अजर अमृत। अजर कहने से निर्विकार है, जरा अपनी अवस्था नहीं है, और अमृत कहने से अविनाशी है। इति विषय इंद्रिय व्यवहार अनभिभूतम है। देखो <laughs> तो विषय इंद्रिय का व्यवहार से अभिभूत नहीं होता है। कौन? वो प्राण शब्दित परमात्मा है, ऐसा है। <clears throat> हम्म, हम्म, हाँ ठीक है। <clears throat> और आगे प्रत्य-, इसलिए प्रत्येक आत्मान एव उपसंहरति, वो प्रत्येक आत्मा है, ऐसा ही उपसंहार इस वाक्य का होता है। और अयमात्मा ब्रह्म, ये क्यों कह रहे हैं अयमात्मा, है ना? अरे प्रत्येक आत्मा में वाक्य का समन्वय हो जाए, लेकिन ब्रह्म में ना हो। <laughs> बोलते हैं ऐसा नहीं, वही है परमात्मा, हाँ, वही ब्रह्म ही है, ये बोलते हैं। देखो, <clears throat> है ना, स मम, स मैं आत्मा यदि विद्या, अरे वही मेरी आत्मा है, वो परब्रह्म जो प्राण है ना, वही मेरी आत्मा है, मेरा स्वरूप है, ठीक है ना। इसलिए बोलते हैं आगे देखो, हाँ, प्रत्येक आत्मा परिग्रहे इति उपसंहार, प्रत्येक आत्मा परिग्रहे साधुर न पराचीना परिग्रहे, है ना। प्रत्येक आत्मा का ग्रहण करने पर ही ये सम्यक होगा, साधु होगा। न परिचा पराचीना परिग्रहे, जो परमात्मा से अतिरिक्त है, देवता विशेष है, है ना, प्राण है, उसमें ग्रहण करने पर घटेगा नहीं। और वही जिसको प्राण कहा, सबका अधिष्ठान, ठीक है ना, वही ब्रह्म है। अयम आत्मा ब्रह्म, ये देखो महावाक्य आ गया। सर्व अनुभू, है ना? सर्व अनुभू, सर्व अनुभव मतलब क्या है? सर्वान अनुभवती इति सर्वानुभू, ऐसा लगाना यहाँ पर। वो सबको वही प्रकाशित करता है, इसलिए सर्वा अनुभू, सर्वान अनुभवती प्रकाशयति इति सर्वानुभूः, ऐसा है। हम्म, अच्छा। इति च श्रुत्यंतर, ये श्रुति भी बोलती है, तस्मात् अध्यात्म संबंध बाहुल्यात् ब्रह्म उपदेश एव अयम न देवता, हाँ, न देवता आत्म उपदेश, ये, ये सिद्ध हो गया है ना। प्रत्येक आत्मा का ये संबंधी संबंध की अधिकता होने के कारण, मतलब क्या, परमात्मा परमात्मा का स्वाभाविक धर्म बहुत सारे कहे गए हैं, ठीक है ना। इसलिए बहुत सारे कैसे हुआ कि सबका वो आश्रय है, सबका अधिष्ठान है, हो गया ना। हाँ, और वही क्या है, आ, आ, शरीर में आयु देने का सामर्थ्य, उपसंहार करने का सामर्थ्य, है ना, अधिष्ठानत्व, इस प्रकार बहुत सारे परमात्मा के धर्म, स्वाभाविक धर्म स्वरूप, हाँ, वो कहे गए हैं। इसलिए ब्रह्म उपदेश एवं अयम, इसलिए परमात्मा का ही यहाँ पर उपदेश है इस वाक्य में, न देवतात्मा उपदेश, कोई देवता विषय जो इंद्र है उसका यहाँ पर उपदेश नहीं है। इसलिए प्राण शब्द का अर्थ परब्रह्म है। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। ओम।